जिहां नमस्कार दोस्तों, पुना हुपस्थित हैं हम, आप सभी के सामने दोस्तों, एक नई और शदी को ले करके, जो आपके लिए बेहत कारगर और बेहत लाफकारी साबित होने वाली है, अक्सर घरों में सब्जियों वदालों में हिंग डाली जाती है, हिंग खाने में ख भगहर की चन में किया जाता है, तो आएए, आज हम इसके लाफ समझते हैं दोस्तों, और लाफों के बारे में जानते हैं, अपच का उपचार, जिहां, अपच का उपचार, अपच और पेट की अन्ने समस्याओं के लिए हिंग का इस्तेमाल प्राचिन काल से किया जाता रह है, इसके एंटी इंफ्लेमेंटरी और एंटी अक्सिदेंट्स तत्वर, खराब पेट, एसीडीटी, पेट के कीडे, इरिटेबल, बोवेल सिंड्रोम, आदी समस्याओं में राहत पहुचाते हैं, महिलाओं की समस्याओं में लाफकारी, जिहां, हिंग में मौजूद एंट ही तकलीफ हूं, जैसे की क्रेंप्स, अनियमित पिरियट्स या ज्यादा तकलीफ में राहत पहुचाती हैं, इसके अलावा, लियू कोरिया और कैंडीडा इंफेक्शन जल्दी ठीक करने में भी हिंग मदद करती हैं, पुरुषों की यौन समस्याओं में फायदा, क्या कमी का उपचान करने के लिए भी किया जाता है, अपने खाने में थोड़ी से हिंग जरूर मिलाएं, ताकि बहुत सारी सेक्स से जुड़ी समस्याओं से आप अपना बचाओ कर सकें, इसके अलावा, एक गिलास गर्म पानी में हिंग मिलाकर पीने से खून का दोरा तेज हो जाता है, जिससे की लिबीडो बढ़ता है दोस्तों, सांस संबंधी समस्याओं से लड़ती है, जिहां हिंग प्राकृतिक रूप से बलगम को दूर करके छाती के कंजेक्शन को ठीक करता है, यह एक शक्तिशाली स्वसन उत्तेजक है, इसे शहद अधरक के साथ मिलाकर खान इसी वह ब्रोकाइंटीस की समस्या में आराम मिलता है, बलड शुगर लेवल कम करता है, जिहां सही सुना आपने, बलड शुगर लेवल कम करता है, क्या आप अपना बलड शुगर लेवल कम करना चाहते हैं, फिर तो आपको अपने खाने में हिंग डालना हीं चाहिए दोस् सुलीन को छिपाने के लिए अगनाशय की कोशिकाओं को उत्तेजित करता है जिसे के ब्लड शुगर लेवल कम होता है हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करें हिंग में कुमरिन्स नाम का एक तत्व होता है जो खून को पतला करके ब्लड फ्लो ब्रहाता है इसकी वज़े से खून के ठक्के भी नहीं जमते हैं दोस्तों इससे ब्लड का कोलेस्टरॉल लेवल और शरीर में ट्राइगलिस्राइड घटता है जिनकी वज़े से हाईपर टे से पिरियर्ट्स दाप्त माइग्रेन आदी का दर्द ठीक किया जा सकता है दरसल हिंग में एंटी ऑक्सिडेंट्स और दर्द निवारक तत्तों मौजूद होते हैं जो आपको दर्द से रहत दिलाने में मदद करते हैं दर्द होने पर एक गिलास गम पानी में एक चुटके हिंग मिलाकर पीलें दात के दर्द में हिंग और निम्बू के रस का पिष्ट बनाकर लगाएं आपकी समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों कैंसर का जोखिम कम करता है जी हैं हिंग में शक्तिशाली इंटी ऑक्सिडेंट्स होता है जब आप इसे लगातार खाते हैं तो ये फ्री रेडिकल से शरीर की कोशिकाओं को बचाव प्रदान करती हैं हिंग की कैंसर विरोधी गती विधी कैंसर कोशिकाओं का विकास और उद्ध करती हैं त्वचा की समस्याओं को दूर करती हैं जी हां हिंग में उच्च मात्रा में एंटी इंफ्लेमोटरी तत्व होते है जिनकी वज़र से इसे स्कीन केर उत्पादों में मिलाया जाता है ये त्वचा की जलन जैसी समस्याओं को दूर करने की छमता रखती है त्वचा पर लगाने पर हिंग अपना ठंडा प्रभाव दिखाती है और साथ ही त्वचा की समस्याओं के लिए उत्तरदाई बैक्टीरिया का भी सफाया करते है तो इस प्रकार से आज की हमारी औशधी रही दोस्तों हिंग अगली बार हम मिलेंगे आप सभी से एक और नई और शधी लेकर एक और नया टॉपिक लेकर जाब के लिए बेहदलावकारी होगा तब तक के लिए धन्यवाद